हाई अब्रिवन इन गुड मोर्निंग कैसे हैं आप सब होप करते हैं कि वेहद ही अच्छे होंगे आज के इस नय सफर में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो आज है 26 जन्वरी हमारा सम्मिधान 26 जन्वरी 1950 को लागू हुआ था तो इस दिन गंतन दिवस का तेवहार मनाते हैं तो गंतन दिवस की धेर सारी सुबकामनाई आप सभी को तो आज हम लोग बहुत खुसें बहुत-बहुत जंडा पहराएंगे और आप लोग वीडियो प में सूटर बगारा पहनी हुई हूँ ए रहा सुबह कानचारा, सुबह कानचारा आप लोग देखकर हैरान रह जाएंगे कि इतनी टाइम की हरियाली देखक करना मन सुकून सा भर जाता है तो हमारे सानषाद आप लोगों का मन भी सुकून सा भर जायगा इतनी टाइम पे खेतों साइड जाए ना इतना अच्छा लगता है इतना अच्छा कि लग रहा कि खेत से घर ही न जाएं बहुत अच्छी भरी हर्याली आप छा गई है यह हमारा वीडियो ना बहुत लेट जा रहा है हमारी तबियत खराप होने की बज़े से इस अभाल हो रही है मैं डेली के डेली इस टाइम भी बिल्कुल वीडियो सेयर नहीं कर पाती हूं आप लोगों के साथ तो ए रहा 26 जनवरी का वीडियो जो थोड़ा बहुत सूट की थ तो आज आप लोगों के साथ मैं सेयर करूंगी तो अब मैं करने लगी हूं आगन की पताई जब कोई भी तेवहार आता है छोटा मोटा आए चैहे बड़ा आए बट हमारे यहां लिपाई पताई साप सफाई करने की बहुत जादा तगड़ित तयारिया शुरू हो जाती है तो आज हम कर रही है अपने हाथों से बाहर वाले आगन की पताई काली मिट्टी और गोबर से जब बहुत दिन हो जाता है तो एक भी अच्छा नहीं लगता आप खासता तो तेवहार के दिन पताई लिपाई और सफाई कर दो तो बहुत सुन्दा लगने लगता है तो आप लोग देखिए मैं हम कैसे कर रहे हैं और ठंडी को तो कुछ कही भी नहीं सकते कि ठंडी कब कम होगी और हम लोगों को अच्छा लगेगा और ठंड के मान ना पताई लिपाई करने को मन भी नहीं करता था मरतो करना पड़ेगा चाहे कुछ भी हो जाए बोलते हैं ना चाहे कितनी भी ठंड क्यों ना पड़े चाहे बर्पी भी पड़े चाहे बारिस ही क्यों ना हो घर का काम तो करने पड़ेगा चाहे कुछ भी हो जाए तो मैं जब बाहर वाले आगन की पताई करती हूँ था हमें बहुत अच्छा लगता है बहुत बहुत अच्छा लगता है तो आप लोगों को कैसी लगी ए लिपाई पताई कैसे कर रही हूँ अगर कहीं पास भी अच्छा लगा होगा तो एक लाइक बनता ही है और कमेंट में जरूर बताइएगा अब हमाई तभी ठीक लगेगी ना तो आप लोगों के साथ में डेली का डेली वीडियो बिल्कुल सेयर करूंगी बिल्कुल बिल्कुल सेयर करूंगी कुछ इस तरीके से हो गई है आगान की पताई लिपाई कितना अच्छा लगने लगा आगान ये देखिए चारों तरफ घुमा घुमा के आप लोगों को दिखा देती हूँ आप बहुत अच्छा लगने लगा है जो थोड़ा बहुत बाकी होगा ना तो हो गया दूसरे दिन कर लोगी नहीं एक दिन नहीं कर पाऊंगी तो देखिए कुछ इस तरीके से कर दिये हैं मैंना जैसी ही पताई लिपाई करके खाली हुई ना तो मम्मी पापा कोई अब घर पे नहीं है लग रहा है चले गए है खेट साइड तो पापा फोन लगाए हुए थे कि गोलो मोलो को खाना दे देना भूल गया है तो आज हमें अचानक देना पढ़ रहा है गोलो मोलो को तो भूसा और कुटी जिसको घास बोलते हैं मसीन से काट के मिक्स कर लिए हैं और अब उसके नाद में एक टोपरी भर के डाल दूँगी तो ओ खा जाएगी बहुत चोरों के साथ उन्हें भूक लगी है जब ना कभी ऐसा हो जाता है जो काम डेली डेली ना करो अचानक करन तो ँसका सूका एक भी नहीं खा पाएगी तो ऐसे डाल दूँगी जब कुछ भी काम डेली कर डेली करो तो अच्छा लगता है और इस सब काम तो मम्मी पापर लोगों का है तो आज हमें करना पढ़ रहा है होग गया कोई बात नहीं घर का काम है हमें बहुत अच्छा लग जमना मैं गोलू मोलू के नाद में गास और पानी डाल दिये हैं तो बेचारी देख रही थी कि कुछ लाएगी आटा वगएरा लाएगी दली वगएरा तो हमारे नाद में डालेगी तो मैं खाऊंगी तो ला लिये हैं एक केजी तक उसमें पुरा डाल देंगे मिक्स कर दोंगी तो जल्दे जल्दी खाते जाएगी तभी तो उसमें टेस्ट बढ़ जाएगा जैसे हमी लोग ना दाल चावल खाएं और सबजी ना खाएं तो टेस्ट थोड़ी नहराएगा एक भी अच्छा नहीं लगेगा नहीं लगी है तो आज मैं बनाने वाली हूँ लवारा जिसको चकिया बोलते हैं तो हरा भरा लओकी तोड़ के ला दिये बग्यास एक लोगी छोल भी दियें छिलका उतार दियें हैं अब तीन लोगी रखे हुए हैं तो बहुत अच्छी रिषेपी आप लोगों के साथ मैं सेयर करने वाली हुँ तो वीडियो पर कंटिन्यू बने रहे हैं तो लवो को घिस के आप गोरेर की गोरनी से आप बनाना इस्टार्ट करती हैं दादी मासी बनवा रहे हैं ठंड का टाइम है लवारा वगएर बहुत अच्छा लगता है लवारा बोलते हैं हम लोग कितरा अच्छा फेट लिए हैं चावल के आर्टे से बनाओ हाते से पोपो के बना रही है ऐसे ही पूरा चकिया लवारा ना बना बना के फ्राइक करकर के इकस्था रखते जाओंगी फिर मज़ा आएगा खाने में तो मैं यही कुछ बातों ही बातों में वीडियो को इंड भी करने जा रही ताकि मैं आप लोगों के साथ बहुती अच्छा अच्छा वीडियो लेके आशकूं तब तक मिलते रहेंगे नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाय टेक केर रखे अपना फ्याल